नमस्कार, मैं हूँ आकाश और आप देख रहे हैं न्यूज़ व्यू। लगातार हम लोग खबरों में बने हुए हैं और ये प्रयास करते हैं कि आप भी हमारे साथ खबरों में जुड़े हुए हैं। आज से हम लोग एक विशेष प्रयास करते हैं कि आपको दिन भर की जो मुख्य खबरें हैं वो दिखाएँ, चाहे वो सिवान की हो या प्रदेश की हो। जो भी बड़ी खबरें हैं हम आपके साथ जोड़ के रखना चाहते हैं और आपसे रूबरू कराना चाहते हैं। तो हमारा प्रयास होगा कि देर शाम तक आपको सभी मुख्य खबरों से रूबरू करा दें। तो आज की मुख्य खबरें क्या-क्या हैं ये हम आपको बताने जा रहे हैं। तो देखिए क्या-क्या है आज की प्रमुख खबरें।
सिवान के बड़हरिया थाना क्षेत्र में पागल बंदर के लगातार हमले से ग्रामीणों में है दहशत, फिर एक युवक को किया घायल। आपको बता दें कि सिवान जिला के बड़हरिया थाना क्षेत्र के पश्चिमी इलाके की कैलगढ़ उत्तर, कैलगढ़ दक्षिण और लकड़ी पंचायतों के कई गाँवों में बंदरों के आतंक से क्षेत्रवासी दहशत में हैं। आपको बता दें कि मंगलवार को पागल बंदर ने प्रखंड के हलिमटोला के बलराम भगत के पुत्र बृजकिशोर प्रसाद उर्फ भोला को बुरी तरह घायल कर दिया, जिनका इलाज स्थानीय अस्पताल में कराया जा रहा है। वहीं बंदर के आतंक को देखते हुए स्थानीय लोगों द्वारा जिला प्रशासन से गुहार लगाया जा रहा है कि जल्द से जल्द बंदर को पकड़ा जाए। यदि इसे नहीं पकड़ा जाता है तो बहुत ही जल्द क्षेत्र में जन आंदोलन किया जाएगा।
सिवान शहर के बीचों बीच गुजरने वाली दाहा नदी के पानी का जाँच करने आज बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण पटना से एक टीम आई और सिवान दाहा नदी के दो जगहों से पानी का सैंपल लिया और उस सैंपल को लेकर पटना चली गई। जी हाँ, हम आपको बता दें कि बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद से बिहार सिवान में दाहा नदी के पानी को जाँच करने के लिए सिवान में एक टीम आई, जिसने सिवान के दाहा नदी के एक शहरी क्षेत्र के किनारे और दूसरे ग्रामीण क्षेत्र के किनारे से पानी लेकर उसकी जाँच के लिए पानी पटना लेके गई। में छठ पूजा के अवसर पर छठ व्रतियों के बीच पूजन सामग्री का वितरण महाराजगंज प्रखंड क्षेत्र के शिवदह गाँव में जनता के सेवक जितेंद्र मिश्रा ने किया। आपको बताते हैं कि जितेंद्र मिश्रा के द्वारा छठ व्रतियों के बीच छठ पूजा की सामग्री का वितरण किया गया। जितेंद्र मिश्रा ने अपने पिता जगदीश मिश्रा के द्वारा वितरण का कार्य संपन्न कराया। जितेंद्र मिश्रा ने बताया कि वितरण के दौरान मनीष मिश्रा, नरेश मिश्रा, अनूप मिश्रा, प्रथम मिश्रा मिलजुल कर सहयोग किया। इन्होंने बताया कि पिछले वर्ष भी हमने गाँव में लगभग इक्यावन छठ व्रतियों के बीच सामग्री वितरण किया था। इस बार 101 लोगों के बीच वितरण किया गया। उन्होंने बताया कि छठ माता की कृपा हो, होगी तो अगले वर्ष इससे भी ज़्यादा संख्या में लोगों को सामग्री वितरण करेंगे और लोगों का इस महान पर्व में सहयोग करेंगे।
सर, समाज सेवा के लिए मैं चाहता हूँ कि मेरे भी कुछ परिश्रम से मैं किसी को श्रोता बंधु को अगर मैं कुछ कर सकूँ तो मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानूँगा कि मैं कुछ अच्छा करने का चेष्टा कर रहा हूँ और मैं कुछ कर सकूँ।
कितने लोगों के बीच में वितरण कर रहा है?
एक सौ एक आदमी का प्रोग्राम किया गया है। 2019 में मैंने इक्यावन आदमी का शुभ प्रोग्राम किया था छठी मैया के। इस साल मैंने एक सौ एक किया है और आग्रह करता हूँ कि सभी का आशीर्वाद रहा तो और मैं इसको और बड़ा रूप में 2021 में इसको और बड़ा रूप में करूँगा।
आपका परिचय?
मैं स्वर्गीय दूधनाथ मिश्रा के उनके पुत्र जगदीश मिश्रा के मैं उनका लड़का जितेंद्र कुमार मिश्रा बोल रहा हूँ। मेरा ग्राम शिवगढ़ पड़ेगा।
सिवान नगर परिषद क्षेत्र में आने वाले छठ घाटों के निरीक्षण के लिए आज सिवान के दाहा नदी पुलवा घाट और सिवान के अन्य कई घाटों पर पहुँचे सिवान नगर परिषद की अध्यक्ष सिंधु सिंह एवं अन्य पार्षद। आपको बता दें कि सिवान में लोक आस्था के महापर्व छठ घाट की सफाई के लिए लगातार अभियान चलाए जा रहे हैं और इसको लेकर सिवान के कई जगहों पर सफाई अभियान शुरू है और इसी क्रम में सिवान के पुलवा घाट और सिवान बड़ी घाट, छोटी घाट पे भी सफाई शुरू हो चुका है, जिसका निरीक्षण करने सिवान नगर परिषद के अध्यक्ष सिंधु सिंह, सिवान नगर परिषद के अधिकारी सहित तमाम वार्ड पार्षद भी पहुँचे। सिवान मुफस्सिल थाना क्षेत्र के पकड़ी बंगाली क्षेत्र से पुलिस ने शराब के साथ एक महिला को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि इस संबंध में ओपी थाना प्रभारी शशि भूषण मिश्रा ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर पकड़ी बंगाली में छापेमारी की गई तो एक घर में छब्बीस बोतल अंग्रेजी शराब और सात लीटर देसी शराब बरामद की गई, जहां एक तस्कर महिला को गिरफ्तार भी किया गया है।